चेन्नई 30 मार्च तमिलनाडु के तिरुपुर को दक्षिण के मैनचेस्टर के रूप में जाना जाता है, जहां से अधिकांश परिधान निर्यात होते हैं। कच्चे माल की कीमतों में भारी वृद्धि से जूझ रहे इस उद्योग पर यूक्रेन रूस का युद्ध का असर पड़ रहा है। तिरुपुर देश के सबसे बड़े कपड़ा केंद्र में से एक है। यहां से प्रति माह तीन हजार करोड़ रुपए का कारोबार होता है, लेकिन निर्यातकों ने कहा कि पिछले महीने कारोबार में तीस से बीस से तीस प्रतिशत के बीच गिरावट आई है। तिरुपुर से लगभग पैंसठ प्रतिशत निर्यात कारोबार यूरोपीय संघ से जुड़ा है। यूक्रेन और रूस के बीच युद्ध ने निर्यातक को काफी प्रभावित किया है। तिरुपुर एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन के अध्यक्ष राजा एम शाणुगम ने आईएएनएस को बताया कि कच्चे माल की कीमत में भारी वृद्धि देखी गई है। उदाहरण के लिए कॉटन केणी की कीमत पंद्रह हजार रुपये प्रति माह बढ़ाकर अस्सी हजार रुपये प्रति माह हो गई है और इससे हमारा उत्पादन प्रभावित हुआ है। उन्होंने कहा कि अधिकांश यूरोपीय ब्रांड तिरुपुर से आयात करते हैं और रूस व यूक्रेन में व्यापार करते हैं, लेकिन युद्ध का पूरे यूरोप पर व्यापार प्रभाव पड़ा है। इससे यूरोपीय देशों द्वारा आयात किए जाने में गिरावट आई है। टी I TIA अध्यक्ष ने कहा, यूरोप और यूके युद्ध के बाद संकट में फंस गए हैं और स्वाभाविक रूप से वे कपड़ा का आयात काफी कम कर देंगे। अधिकांश यूरोपीय ब्रांडों ने आयात को 20 से 30 प्रतिशत के बीच कम कर दिया है। उन्होंने कहा कि कपास कैणी की कीमतों में वृद्धि ने यान और कपड़े के उत्पादन को प्रभावित किया है और सूती कपड़ा मूल्य श्रृंखला के विकास को प्रभावित कर रहा है। भारतीय कपड़ा उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष टी राजकुमार ने मीडिया कर्मियों से कहा, व्यापारी कपास की जमाखोरी कर रहे हैं और एमसीएक्स और एनडीईएक्स में भविष्य के कारोबार का फायदा उठाकर रोज रोजाना आधार पर कीमतों में हेराफेर कर रहे हैं।